सुप्रभात बच्चों, मैं Usha Rani Hindi educator S R B P S online classes में आपका फिर से स्वागत करती हूँ। तो बच्चों, आज हम करेंगे कक्षा छः के अंतर्गत पाठ सात का अभ्यास कार्य, जो है लिंग और वचन। लिंग और वचन हम डिस्कस कर चुके हैं तो आज हम करेंगे उसका अभ्यास कार्य। तो देखिए, रंगीन शब्दों के लिंग बदलकर वाक्य को दोबारा लिखेंगे। जो यहाँ पर रंगीन शब्द है उसका लिंग बदलकर अगर हम लिखेंगे तो वाक्य में कुछ चेंजेज आएंगे, उन्हें हमें लिखना है। क्या भाग देखिए, अध्यापक ने छात्र को पाठ पढ़ाया, तो छात्र यहाँ पर कलर्ड है तो हम करेंगे छात्र से लिंग बदलकर छात्रा, तो वाक्य होगा अध्यापक ने छात्रा को पाठ पढ़ाया। खै भाग देखिए, लेखक को सम्मानित किया गया, तो लेखक की जगह हम करेंगे लेखिका, लेखिका को सम्मानित किया गया। गै भाग देखिए, बिल्ली को देखते ही चूहिया बिल में घुस गई, तो जब हम चूहिया शब्द का लिंग बदलेंगे तो बनेगा चूहा, तो इससे हमारा पूरा वाक्य बदल जाएगा। बिल्ली को देखते ही चूहा बिल में घुस गया, यानी हमारी क्रिया भी बदल जाएगी। मालिक नौकर को काम सिखा रहा है, तो नौकर की जगह हो जाएगा लिंग बदलकर नौकरानी, मालिक नौकरानी को काम सिखा रहा है। इस डिबिया में क्या है, तो डिबिया की जगह हम करेंगे डिब्बा, तो वाक्य के अकॉर्डिंग ये बनेगा डिब्बे, इस डिब्बे में क्या है। आगे देखिए क्वेश्चन नंबर थ्री, नीचे दिए शब्दों के सामने उसका लिंग लिखिए। सड़क स्त्रीलिंग, पूर्णिमा स्त्रीलिंग, ग्राहक पुल्लिंग, पीपल पुल्लिंग। तो आप किस प्रकार से प्रयोग करते हैं, जब आप इनका वाक्य प्रयोग करते हैं तो आपको पता चल जाता है जिस हिसाब से क्रिया आती है उसी का वह लिंग होता है। वर, गेहूं, तांबा, रेडियो, ये चारों शब्द ही किस में आएंगे, पुल्लिंग में आएंगे। दरवाजा पुल्लिंग, देवनागरी स्त्रीलिंग, कैंची और चादर ये दोनों रहेंगे स्त्रीलिंग। ठीक है, come to the question number four, कोष्ठक में से उचित शब्द चुनकर खाली स्थान भरिए। तो जो वाक्य में सही बैठता है अकॉर्डिंग टू क्रिया, ठीक है, वही हमारा ब्लैंक में आ जाएगा। क्या भाग देखिए, डैश सिंहासन पर बैठा है, तो बैठा होता है पुल्लिंग, तो राजा या रानी, राजा, राजा सिंहासन पर बैठा है। ख भाग, श्रेया घोषाल प्रसिद्ध गायिका हैं, क्या होगा, गायक नहीं है क्योंकि श्रेया घोषाल एक स्त्रीलिंग है तो गायिका हैं। गै भाग देखिए, डैश कपड़े सिल रहा है, रहा है तो दर्जी, दर्जी कपड़े सिल रहा है। घ भाग, यह डैश बहुत बड़ा है, बड़ा दीवार स्त्रीलिंग है, कमरा पुल्लिंग है, तो यह कमरा बहुत बड़ा है। ड़ भाग, कबीर दास महान डैश थे, तो ये पुल्लिंग है तो कवि थे, महान कवि थे। डैश पानी में तैर रही हैं, मछली या मछलियाँ, मछलियाँ पानी में तैर रही हैं।
आगे देखिए, नीचे दिए वाक्यों को बहुवचन में बदलिए। पहला वाक्य, ग्राहक सामान खरीद रहा है। तो जब हम इसका वचन बदलेंगे, बहुवचन में करेंगे तो ग्राहक सामान खरीद रहे हैं। तो ग्राहक जो शब्द है वो पुल्लिंग और इसमें, सॉरी, वचन और एक बहुवचन में एक जैसा ही रहता है। ग्राहक सामान खरीद रहे हैं। मैंने चाकू से फल काटा तो हो जाएगा मैंने चाकू से फल काटे। नानी ने मुझे कहानी सुनाई तो बहुवचन जब हम करेंगे तो नानी ने हमें कहानियाँ सुनाई। देखिए हमारी क्रिया भी बहुवचन के अनुसार ही आ जाएगी, सुनाई अनुस्वार आ जाएगा। अगला देखिए, पेड़ पर अमरूद लगा है तो दोनों का बहुवचन कर देंगे, पेड़ों पर अमरूद लगे हैं, ठीक है, पेड़ों पर अमरूद लगे हैं। अगला, गाय घास चर रही है तो गौवें घास चर रही हैं, अनुस्वार आ जाएगा, बहुवचन वाली क्रिया भी आएगी, ठीक है। Come to the question number six, नीचे दिए वाक्यों में लिंग तथा वचन संबंधी अशुद्धियां हैं, इन्हें शुद्ध करके लिखना है। तो क्या भाग देखिए, राम ने रावण के साथ युद्ध की, की तो नहीं आएगा, जब हम इसका वाक्य संरचना करेंगे तो ये बनेगा की की बजाय किया, राम ने रावण के साथ युद्ध किया, ठीक है, तो ये हो जाएगा। अगला वाक्य देखिए, बुआ जी हमारे घर आ रहे हैं, तो बुआ जी स्त्रीलिंग हैं तो आ रही हैं करेंगे हम इसे, ठीक है, बुआ जी हमारे घर आ रही हैं। दही जम गई, तो दही पुल्लिंग शब्द है तो आएगा दही जम गया। कई बच्चों को लग रहा होगा कि मैम यही वाक्य सही है, नहीं, दही क्या होता है बेटा, पुल्लिंग शब्द होता है, तो दही जम गया, ओके। उसके तो प्राण निकल गया, तो प्राण जो शब्द होता है वो हमेशा बहुवचन में रहने वाला शब्द है, तो उसके तो प्राण निकल गए। अगला भाग, श्रीमती में यहाँ पर छोटी की मात्रा लगाई गई है, आप इसे बड़ी कर लीजिएगा। श्रीमती प्रतिभा पाटिल भारत की प्रथम महिला राष्ट्रपति था, तो था नहीं आएगा, थी, क्योंकि जो श्रीमती प्रतिभा पाटिल हैं वो स्त्रीलिंग हैं, तो श्रीमती प्रतिभा पाटिल भारत की प्रथम महिला राष्ट्रपति थी, ठीक है। नीचे दिए शब्दों के लिंग बदलिए। सेवक, सेविका, ये तो आपने याद कर ही लिए होंगे। अध्यक्ष, अध्यक्षा, कुम्हार, कुम्हारिन, सम्राट, सम्राज्ञी। उसके बाद विद्वान, विदुषी, पंडित, पंडिताइन, आचार्य, आचार्या, युवक, युवती, लेखक, लेखिका और स्वामी, स्वामिनी, ठीक है। Come to the question number eight, हमेशा पुल्लिंग में रहने वाले और हमेशा स्त्रीलिंग में रहने वाले पांच पांच शब्द लिखने हैं। तो नित्य पुल्लिंग वाले शब्द हैं रविवार, सूर्य, चावल, तांबा, आम आदि।
नित्य स्त्रीलिंग में रहने वाले शब्द मछली, चील, तितली, चूड़ी, माला आदि। ठीक है, तो ये था हमारा अभ्यास कार्य पाठ सात का। I hope आप लोगों को अच्छी तरह समझ आया होगा। ओके, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीक।